जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमने एक छोटा सा बॉक्स लिए हैं जिसके हमने दो पाटिशन्स बनाई है यहां पर है even number यानि की जिस्थ संख्या जिसे की हिंदी में संख्याएं भी कहते हैं और यह है or नंबर जिसे की पुझाबी में टांक संख्या और हिंदी में विशम संख्याएं कहा जाते हैं वे संख्याएं जो दो के पहाड़े में आ जाती हैं या दो से भाग हो जाती हैं उन्हें even numbers यानि की सम संख्याएं कहा जाता हैं और जो संख्याएं दो से विभाजित नहीं होती, उन्हें विशम संख्याएं कहा जाते हैं। इसका अभ्यास करने के लिए हमने कुछ पेपर स्टिप्स बनाई हैं। बच्चों के लिए खेल खेल में बच्चे एक पेपर स्टिप उठाएंगे, इस पर दी गई संख्या को पढ़ेंगे, जैसा कि जो पर्ची मेरे हाथ में हैं, इस पर संख्या लिखी है ग्यारा, क्यूंकि गारा दो से विभाजित नहीं होता, तो इसे हम और नंबर्स वाले ख विभाजित हो जाता है, इसका अर्थ है कि 98-22 से विभाजित होगा, अर्था यह संख्या है, तो इसे संख्या वाले खाने में डाल देंगे, इस प्रकार से बच्चा इन पर्चियों की मदद से खेलेगा, और खेल-खेल में ही संख्याओं और विशम संख्याओं को अलग- सीख लेगा, आम तोर पर हम देखते हैं कि बच्चे बड़ी कक्षाओं में भी हो जाते हैं, लेकिन उन्हें संख्याओं का ग्यान नहीं होता, आशा करते हैं, एक छोटा सा खेल-खेल कर बच्चे संख्याओं को अच्छे से सीख बाएं, थैंकि झाल